हेलो एवरीवन, सुप्रभात आप सभी को। आप सभी का स्वागत है आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। मित्रों, शिक्षा विभाग न्यूज़ अपडेट और आज बेसिकली फोकस करेंगे शिक्षा विभाग में बेसिक शिक्षा विभाग पर, क्योंकि कल आपका महानिवेदन प्रस्ताव जो था अभ्यर्थियों द्वारा वहाँ पर रखा गया। उसके बाद कई नेशनल मीडिया ने बहुत अच्छे से इसको प्रस्तुत किया। आप एक एक अभ्यर्थी के उनहत्तर हज़ार भर्ती से जुड़े एक एक अभ्यर्थी के मन की बात सारे मीडिया ने प्रस्तुत की। सभी लोगों में हर्षोल्लास था कि सबके मन की बात आज तक जो दबी थी सात आठ महीने से वो निकली और बहुत अच्छे तरीके से निकली। तो आज इस पर विश्लेषित चर्चा करेंगे आज के न्यूज़पेपर से। और बेसिक शिक्षा मंत्री का बेसिक प्लान जो क्राइटेरिया है वो जारी हो चुका है। चाहे उनहत्तर हज़ार भर्ती को बात कर लें, चाहे ट्रांसफ़र के नियम में परिवर्तन की बात कर लें, मृतक आश्रित को नौकरी की बात कर लें या नया शिक्षा निदेशालय के गठन की बात शिक्षा विभाग के लिए, तो कई इम्पोर्टेंट चेंजेस लेकर आए हैं ये शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी। तो उम्मीद है और यही कि कुछ नया चेंज करें और बहुत ढेर सारे प्रस्ताव लेकर आए हैं, तो उम्मीद है कि बहुत ढेर सारे आप लोगों को नए नियम देखने को मिले जिसमें आप लोगों का ही फ़ायदा होगा। तो चलिए देर किस बात की, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये रहा कल की बात मित्रों, अभ्यर्थियों ने शिक्षा निदेशालय घेरा। इस साल जनवरी में हुई उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती का मामला एक बार फिर गर्मा गया है। शिक्षक भर्ती से जुड़े अभ्यर्थियों ने मंगलवार को बेसिक शिक्षा निदेशालय घेर लिया। अभ्यर्थियों ने मांग पूरी न होने तक धरने पर बैठे रहने का ऐलान किया है। मंगलवार को निशांतगंज स्थित शिक्षा निदेशालय पर सुबह नौ बजे ही बड़ी संख्या में अभ्यर्थी एकत्र हो गए थे। अभ्यर्थियों ने मांगों को लेकर प्रदर्शन शुरू कर दिया। अभ्यर्थियों का कहना था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती का मामला उच्च न्यायालय में विचाराधीन है। न्यायालय में मामले के जल्द निस्तारण के लिए विभाग की ओर से पैरवी किए जाने को लेकर बड़े कई बार ज्ञापन दिया गया, मगर ध्यान नहीं दिया गया। देर शाम वापस लौटे अभ्यर्थी। अभ्यर्थियों के प्रदर्शन के दौरान दिन भर कई आपके आ, समेत कई बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी मौजूद थे वहाँ पे। और अभ्यर्थियों का कहना था कि उनकी मांगों पर देर शाम एसडीएम सदर आपके जो हैं अभिनव रंजन मौके पर पहुंचे और उन्होंने अभ्यर्थियों से मांग पत्र लेते हुए बुधवार को सीएम और अपर मुख्य सचिव से मुलाकात कराए जाने का आश्वासन दिया है। तब प्रदर्शन खत्म किया गया। और मामला आप सभी को पता है, उनहत्तर हज़ार भर्ती से जुड़े जो अभ्यर्थी हैं और उनका यही मामला है कि जो पैरवी की जानी है सरकार की तरफ से मजबूत पैरवी वो नहीं हो रही है और लगभग तीन महीने से डेट डेट का प्रकरण चल रहा है, जो कहीं ना कहीं रोकथाम लगनी चाहिए पहली बात। और कल कुछ लोग ये थोड़ा भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं कि मैंने पहले ही बोल दिया था कि एजी साहब अगली डेट पे आएंगे, तो लोगों को सुनवाई कराने की क्या ज़रूरत थी या लोगों को धरना प्रदर्शन करने की क्या आवश्यकता थी। तो किसी को ये विश्वास तो था नहीं कि आएंगे ही आएंगे, और अभी भी नहीं है कि आएंगे जब तक मुख्यमंत्री जी से आश्वासन ना मिल जाए, मुख्यमंत्री जी का कड़ा निर्देश ना मिल जाए कि जाइए और पैरवी मजबूत से करिए, जिस पे सरकार जिस पक्ष में खड़ी है, जिस पक्ष में स्पेशल अपील दायर की है डबल बेंच में, वो पक्ष को अच्छे से रखे, है ना। तो ये बात रही। और कल जो एसडीएम साहब थे, आप सभी को सारी वीडियोस मैंने लगभग प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश की है और उम्मीद है कि आपको ढेर सारे वीडियोस भी आपने सारा वहाँ का जो लोग नहीं पहुँच पाए हैं किन्हीं कारणों जो भी उनकी रहा हो, चाहे दूर का रहा हो, चाहे उनका व्यक्तिगत जो भी कारण रहा हो, लेकिन आपने वीडियोस देखा, वीडियो को शेयर किया, यही आपकी सबसे बड़ी कह सकता हूँ कि धरने में अपना योगदान रहा है। तो उम्मीद है कि आप लोग अपना एक एक योगदान बहुत अच्छे से निभाया, चाहे जिस प्रकार से आपने, चाहे सोशल मीडिया के माध्यम से, चाहे वहाँ पे व्यक्तिगत रूप से पहुँच कर। तो आप सभी को शुभकामनाएं कि आप लोग अपने ही लड़ाई में सफल होते हुए नजर आए हैं। जब आप इकट्ठा हो रहे थे तब भी मैंने बोला था एक दिन पहले ही परसों शाम को कि देखिए आपके इकट्ठा होने के लिहाजा ये बात जब निकली तो लोग लगातार ये ट्वीट हो रही है और एक पार्टिकुलर न्यूज़ चैनल पर भी ढेर सारी चीज़ें आने लगी कि अगली सुनवाई में आएंगे और प्राथमिकता दी जाएगी ढेर वगैरह वगैरह। तो ये आपके एकजुटता का ही आ, कह सकते हैं प्रभाव है, परिणाम है कि आपके भर्ती प्रक्रिया को प्राथमिकता दी जा रही है और आगे बढ़ती जाएगी। तो एकजुट रहिए, एक बात याद रखिए, एकजुट रहेंगे तो पॉजिटिव रिस्पांस मिलेगा और भर्ती प्रक्रिया जल्द से जल्द निस्तारित होगी। अब बात करते हैं कि बेसिक शिक्षा मंत्री का बेसिक प्लान क्या क्या है जो आप नियुक्ति के बाद बहुत ज़्यादा लाभ उठा सकते हैं। और उनहत्तर हज़ार भर्ती के लिए तो ढेर सारी बात कह ली है उन्होंने कि प्राथमिकता हमारी रहेगी, क्योंकि सोमवार को उन्होंने पदभार ग्रहण किया है और उन्होंने स्पष्ट किया है कि सबसे बड़ी प्राथमिकता मेरी उनहत्तर हज़ार भर्ती विशेषता को लेकर रहेगी कि इसको जल्द से जल्द निस्तारण करना है। दूसरी बात, उनके ढेर सारे प्लान्स रहे हैं और इसके बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो पहला प्लान तो उनहत्तर हज़ार भर्ती को लेकर रहा है, वो आप लोगों के समक्ष मैंने बता दिया। दूसरा है मृतक आश्रित भी अब बन सकेंगे शिक्षक। बेसिक स्कूलों के जो शिक्षकों की कार्य कार्यकाल के दौरान मौत के बाद उनके आश्रितों को समय पर अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी। मृतक आश्रित पुत्र, पुत्री या पत्नी यदि शिक्षक बनने की योग्यता रखते हैं तो उन्हें शिक्षक के पद पर नियुक्त किया जाएगा। जो आश्रित चतुर्थ या तृतीय श्रेणी कर्मचारी के पद पर तैनात हो गए हैं, यदि वे भी शिक्षक बनने की पात्रता रखते हैं तो उन्हें भी शिक्षक संवर्ग में तैनाती का मौका दिया जाएगा। ये घोषणाएं आपके बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार सतीश द्विवेदी ने मंगलवार को राजधानी में की। उन्होंने कहा है कि सरकार को जल्द इसका प्रस्ताव भेजा जाएगा, वहां से मंजूरी मिलते ही इस पर कार्रवाई शुरू हो जाएगी।
ये दूसरी सबसे बड़ी चीज़ है बेसिक के उन परिवारजनों के लिए जिनके जो आश्रित हैं, मृतक आश्रित के अंतर्गत आते हैं, लेकिन वो कहीं ना कहीं इसका लाभ नहीं ले पाए हैं, तो उनके लिए बहुत बड़ा पैमाना जारी किया है सतीश द्विवेदी जी ने, जो अपने आप में काबिल तारीफ़ है। और नौकरी पा चुके जितने भी आश्रित हैं उनको शिक्षक बनने का मौका दिया जाएगा, ये आपकी घोषणा की है राजमंत्री जी ने शिक्षक विभाग के। दूसरी तीसरी चीज़ क्या है, इसमें ढेर सारी बातें हैं। यहाँ पे तो मैंने मृतक आश्रित के बारे में बातचीत कर ली आप लोगों से, और समय पर मिलेगा प्रसूति अवकाश आपके लिए, और ऑनलाइन आपको आवेदन इसके लिए करना पड़ेगा। तो बहुत सुविधाजनक इनका क्रियाकलाप है और उम्मीद करते हैं कि जिस हिसाब से ये नए दौर के हैं, शिक्षा विभाग से जुड़े हैं, शिक्षक रह चुके हैं, इनकी धर्मपत्नी भी शिक्षक रह चुकी हैं, तो शिक्षा का माहौल इनके पास है। तो ये सबसे कह सकता हूँ कि सबसे योग्य शिक्षा मंत्री नियुक्त हुए हैं अब तक के कार्यकाल में। तो इन्होंने बोला है कि स्कूली शिक्षा के लिए बनेगा अलग महानिदेशालय, बेसिक शिक्षा अधिकारियों का बयान जाएगा नया संवर्ग, एससीआर के आधार पर बनेगा बीएसए बनने का मौका। तो काफ़ी ढेर सारे इनके आ, कह सकते हैं कि प्रोग्राम लॉन्च इन्होंने किए। उनका बेसिक प्लान क्या है क्या है कि प्रेरणा ऐप आपके चार को लॉन्च हो जाएगी, पाँच तारीख से ये क्रियाकलाप शुरू हो जाएगी। इंपॉर्टेंट है महिला शिक्षकों को ग्रुप सेल्फी से छूट मिलेगी। और इम्पोर्टेंट ये है कि जो ट्रांसफ़र वाला कार्यक्रम था उसमें इन्होंने बहुत ही बेहतरीन कार्य प्रदर्शन किया है। ट्रांसफ़र में इन्होंने पुरुष और महिला के लिए नया नियम अपना अपनाया है, उसको देख लेते हैं, वो इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए। तो काफ़ी हर्षोल्लास की बात है कि तीन साल में पुरुष और एक साल में महिला शिक्षक का तबादला होगा, यानी बहनों को, महिलाओं को काफ़ी अच्छी तवज्जो दी गई यहाँ पे। और बेसिक शिक्षा विभाग ने बदली ही नीति, अक्टूबर से ये सारी चीज़ें लागू हो जाएंगी। यहाँ बेसिक शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी ने कहा है कि बेसिक शिक्षा में यूपी को नंबर वन बनाना हमारा लक्ष्य है। हम शिक्षकों की जवाबदेही तय करने के साथ ही उन्हें सुविधा व बेहतर वातावरण देने के लिए भी कदम उठा रहे हैं। तो अभी तक पाँच लाख शिक्षक शिक्षा मित्र पढ़ाते हैं और एक दशमलव पाँच चार करोड़ कुल बच्चे पढ़ते हैं। एक दशमलव पाँच lakh primary, upper primary school हैं पूरे यूपी में, जो अपने आप में सबसे बड़ी कह सकते हैं प्राथमिक स्तर की योजना है, सबसे बड़ी प्राथमिक स्तर की ये क्रियाकलाप है। तो गृह जनपद में तैनाती चाहने वाले प्राथमिक शिक्षकों को योगी सरकार ने बड़ी राहत दी है। अब बेसिक शिक्षा विभाग के तहत आने वाले पुरुष शिक्षक तीन साल और महिला शिक्षक एक साल की नौकरी पूरी करने पर दूसरे जिले में तबादले के लिए आवेदन कर सकेंगे। पहले यह समय सीमा पाँच साल और तीन साल थी। देखिए, बहुत अच्छी बात है कि जो अभ्यर्थी मान लीजिए अभी उनहत्तर हज़ार में आप चयनित होते हैं, ठीक है, आपको आपका गृह जनपद नहीं मिलता है किन्हीं कारणवश आपकी मेरिट डाउन की वजह से आपको नियुक्ति तो मिलती है, लेकिन काफ़ी दूर दराज वाले ज़िलों में, जैसे आप हैं वाराणसी के या आप हैं प्रयागराज के, और आपको सहारनपुर, गोंडा, बहराइच, झांसी, ललितपुर इधर मिल जाती है। ठीक है, आप आप तीन साल की सर्विस करेंगे, पुरुष हैं तो तीन साल की सर्विस करिए, उसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं अंतर जिला तबादला के अंतर्गत, और आपको अगर सीटें खाली रहती हैं तो आपको आपका ज़िला मिल जाएगा तुरंत, आपको होम डिस्ट्रिक्ट। और महिला आप हैं, आप महिला हैं तो आपको अब तीन साल का वेट नहीं करना पड़ेगा जो पहले आपको करना पड़ता था। अब एक साल की ड्यूटी पूरी करने पे, एक साल का क्रियाकलाप कार्यकाल पूरा करने पर आप जिला तबादला के लिए आप अप्लाई कर सकती हैं। और अगर आपके ज़िले में निकली रही वैकेंसी, विज्ञप्ति खाली रही तो आपको तुरंत आपको होम डिस्ट्रिक्ट प्रदान कर दिया जाएगा। तो ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है कि जो बहनें काफ़ी दूर रहती हैं उनको पहले तीन सालों के बाद आवेदन करना पड़ता था, तो अब वो अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जो चयनित होंगी महिलाएं बहनें, वो अब अब अप्लाई कर सकती हैं। अक्टूबर से ये सारी चीज़ें शुरू हो जाएंगी। और उसके पहले के जो अभ्यर्थी रखे, क्योंकि अभी अड़सठ हज़ार पाँच सौ के जो अभ्यर्थी हैं वो तो नहीं चयनित, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो बहनें हैं वो इसके लिए ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। तो उनको बहुत बहुत बधाई कि आपके लिए नए शिक्षा मंत्री की नई जो ये पेशकश है बहुत ही कारगर रहेगी आपके लिए, और आप अपने मन चाहे ज़िले में अब तबादला कर सकते हैं, आप अपने होम डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सबसे पॉजिटिव पॉइंट मुझे जो लगा है इनके बेसिक प्लान का उनहत्तर हज़ार भर्ती के बाद, तो ये दूसरा पॉइंट जो मुझे लगा सबसे पॉजिटिव पॉइंट लगा है अभ्यर्थियों के हित में। सो उम्मीद करते हैं कि आप लोग एकजुट रहिए और सरकार, शिक्षा मंत्रालय, शिक्षा विभाग और शिक्षा मंत्री आपके हित में कार्य कर रहे हैं। तो होप आप सभी समझ रहे होंगे इस चीज़ को और आप सभी पॉजिटिव रिस्पांस जरूर देंगे। सो बेस्ट ऑफ लक सभी को, एकजुट रहिए, नियुक्ति पत्र लेकर आइए। Thank you so much.